लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्स करें और डेल आइकुन को सब्सक्राइब करें लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्स करें और डेल आइकुन को सब्सक्राइब करें करनल आनंद विराच के जाने से पहले उस इलाके को लोग मौत की घाटी के नाम से पुकारते थे मगर उनके पहुँचने के बाद वो हजारों लोग जो आतंक के डर से घरवार छोड़कर चले गए थे दुबारा आकर उन्होंने वहाँ बसना शुरू कर दिया है दो साल के इस छोटे से अर्से में बीस हजार से भी अधिक आतंक वादियों को गिरवतार किया जा चुका है और गिंती के कुछ लोग जो बच गए हैं अपनी जिंदगी बचाने के लिए इधर उदर भागते फिर रहे हैं शांती का माहौल बनाने के लिए सरकार करनल आनंद विराज को शांती चक्र से सम्मानित करती है मुझा चाहिए कि और कि ये था हम समर्पित जंगियों का तो प्रुपा यह भेट हम तुम्हें पहले भी दे सकते थे मगर हम उस दिन का इंतजार कर रहे थे जिस दिन तुम अपने बहादर करणल विराज को शांती चक्र से सम्मानित करोगे उसी दिन हम उसे तुम लोगों के सामने हमेशा हमेशा के लिए शान्त कर देंगे यह हमारा प् साथ में यही सलूख करेंगे और शायद इससे भी पत्तर हम आजाद हैं और हम अपने आजादी की जंग उस दिन तक लगते रहेंगे जब तक सारी दुनिया की नजरों में हम आजाद न कहलाएं हम तुम्हें एक महीने का वक्त देते हैं हमारे इलाखे में तुम्हें जो अपना आर्मी बीस बनाया है वो हट जाना चाहिए तुम्हारी सरकार में अगर हमारी शर्त न मानी तो हर वो शक्स जो हमारे इलाके में तुम्हारी सरकार का हमदर्थ है उसे नर्क पहुंचा दिया जाएगा और तुम्हारे मुल्क को वो तुफ़ा दिया जाएगा कि आने वाली नसले कभी भूला नहीं पाएगी एक महीना स्रफ एक महीना क्या हमारे देश के किसी भी इलाके में शांती नई बनी रह सकती सर उसे गरतार करने के लिए हमारी पूरी कोशिच तो जारी है जानता हूं मगर कोशिश करने के लिए जादा वक्त नहीं है हमारे पास एक महीने बाद वो न जाने कैसा धमाका करेगा बरसों की मेहनत के बाद हमने अपने विदेशिक दोस्तों से न्यूकलर बॉम हासिल किया है अब इसका इस्तेमाल छोटे छोटे मेरे भाई हम तुमको एक बहुत बड़ा मिशिन सौपने जा रहे हैं यू समझ लो कि आज तक हमने जो कुछ भी किया है वो कुछ नहीं है यह बॉम लेकर तुम रूप नगर चाहोगे और हमारे सिग्नल का इंतिजार करोगे एक महिने तक अगर इन कुछ ने हमारी शर्टों को नहीं माना तो तुम इस बॉम का धमाका करोगे जिसकी आवाज सारी दुनिया में गुझेगी और इस मुल्क की आने वाली नसले कभी इस तबाही को भुला नहीं पाएंगे आप सब यह जानते होंगे कि आज हमारे स्कूल में कौन आ रहा है हमारा क्यकूलेशन कहता है कि मंतिरी महद Municipal आ रहे हैं आप सब यह भी इस साथ हूँ पा socialist पानी फिर सकते हैं ये स्कूल स्टूडेंट के तारीफ में तो मैंने जमीन आस्मान एक कर दिया दिस्टिप्लिन के बारे में यहां तक कह दिया कि अगर हमारी स्कूल में एक छोटी सी सुई भी गिरती है तो इसकी आवाज बाहर तक चाहिए इसको रहने दो इतना जूट बोला है कि अब तक नीरी जमान चल रही है मैं एक बात कान खोल कर सुन लीजिए आप लोग अगर मंत्री जी के सामने जरा सी भी घड़बड हुई तो पतीस लाग रूपे तो गए हाथ से मगर उसका असर आपकी सेलरी भी पड़ सकता है खांसी बंद इसलिए आप लोग अपने स्टूटेंट को अची तरह समदा जीजिए कि जब जंडा वंदन के समय नैशनल अंधम का रिकॉर्ड बजेगा तो सब सांस रोक कर सिर्फ जंडे को सनामी दें अटाइट शच्ट अटाइट शच्ट ओ लाल दूपठे वाली तेरा नाम दो बता ओ लिख करते वाली तेरा नाम तो बता तेरा नाम दो बता कर दो कर दो केमिस, कुले, आख़ी दख़से आफ़ान, को के लोदी, को के लोदी, को के, ओ! अरी, सबस्टावे, सबस्कावे! अच्छी सिंगरेट किस पांथ का गुर्मों नहीं क्या कर रहे हो मैंने सुभा 9 बजे मेरे आफिस को आने के लिए कहा था नो आपकी आफिस में तो खड़े हैं सब मेरा आफिस है सर पता निया सब्सक्राइब को आपका आफिस फर्स फ्लोर से किसी ने गार्डन में शेफ कर यह कोई भी आईपी नहीं हमारे स्कूल का टीचर है टीचर है तो इसका इतना सौगत क्यों किया जा रहा है यार क्या पता देख ले ना प्रिंसिपल साब इसकी तारिफ में जमीन आसमान एक कर देंगे प्यारे स्टूडेंट्स इस वक्त जो हस्ती आपके सामने खड़ी है उस हस्ती का नाम है अजय सकसेना इस बहुत महान इंसान है इनकी इंसानियत की जितनी भी तारिफ की जाए वो कम है जो भी खुश्टूडन थे तो दुनिया इन्हें इन्सानियत का नमूना कहती थी एक महान कभी हो सकते था मगर मेनी नजर में एक टीचर होना सबसे ज्यादा महान है और सबसे बड़ी खुशी के बात यह है कि यह इसी स्कूल के स्टूडन को पढ़ाने आए इनके दिल में स्टूडन के लिए कितना जजबा है स्टूडन के लिए कितना प्यार है स्टूड आरो तो ऐसा आण अग रोड़े चाहर आण अग ये तो आण अग बाइव अगा ये क्या अगर आप हम लोगमें पर शक कर रहे है ये तो हमारी बेस्ति है तुम लोग भी मेरे साथ वही ना करो इसलिए मैं तसलिक कर रहा था पुर्सी की टांगे थोड़कर टीचर को गिराने का तरीखा तो बहुत फुराना हो गया है सर आज कल तुम लोगों का लेवल तो कुछ और है सर इसका मतलब तुम लोग ने मेरे लिए कुछ और सोच रहा ह है ये क्या सर आप तो पहले से दर गाता खबराए मन बैच जाए है थांक्स प्रिंसिपल साब ने तुम लोगों को मेरे बारे में बताई दिया होगा अब मैं तुम लोगों के बारे में जानना चाहता हूँ है तुम हरा नाम क्या है आपी का नाम है सर अजय गुड फिर नेक्स्ट गविंदा सर गविंदा नेक्स्ट शिल्प तुम लोगों के नाम सुनकर मुझे ऐसा लगता है कि मैं क्लास्रूम में नहीं सिनमा घर में बैटा हूं चलो लेट सम तुद पॉइंट गुद मॉर्निंग तीचर गुद मॉर्निंग सिदाउन यह मेरा पीरियड है आपको गलत फैम हुई है टाइम टेबल के इसाब से मेरी क्लास है लगता है आप आज ही नए नए आये है हो सकता है आपको जो टाइम टेबल मिला है उसमें कोई प्रिंटिक प्रॉब्लम हो मगर आप किसी भी स्टूडन से पूछ लीजिए यह मगर मुझे लगता है टाइम टेबल कुछ बदल गया अच्छा होगा अगर आप जाकर चेक कर लें क्या कहा आपने मैं जाकर चेक करूँ देखिये मैं स्कूल में पिछले तीन साल से पढ़ा रही हूं और आप आज ही आये हैं मैं सीनियर हूं और आप जूनियर इसलिए ताइम इस्क्यूज मी आपका नाम जया सॉरी जया जी सॉरी स्टुडेंट्स अच्छे बाबू हमारा केल्कुलेशन कहता है कि आप जिस क्लास में गए थे वो क्लास भी करंट थी और आपका पीरड भी करंट था फिर वो टीचर गों थी टीचर नहीं जया इस्टूडेंट स्टूडेंट में रहती है पढ़ाई लिखाई में नंबर वन खेल कूद में नंबर वन और रैंगिंग में भी नंबर वन अरे टीचर को क्लास से निकाल देती है जब तुम लोंको ने कहा था कि तुम लोंको का लेवल कुछ और मुझे पहले ही समझ लेना चीए था नो का खा गया है तुम लोगों ऐसे जया कोन है गुद मॉर्निंग सर और इम सारी यड़ा तुम्हें बैटने के लिए इसने का और सौरी बोल देने से सब कुछ ठीक हो जाएगा क्या सोचकर तुमने यह हरकत की बोलो आप ही ने तो कहा था सर तु एवरी आक्शन दर इस न अपने आपको बहुत होशे और अकलमन सबस्ती हो मुझे पता है तुम पढ़ाई लिखाई खेल कुछ बाकी सब चीजों में नमर बनो मगर डिसिप्लिन में वस्ट हो बस यही एक बुराई है जो तुमारी सारी खूब्यों को ढखने के लिए काफी है गलती हो गई सर मगर सबने मुझसे यह शर्ट लगाई थी कि मैं नए टीचर को बेवकुप नहीं बना सकती इसलिए मैं बस हम हिंदुस्तानी और अंग्रेजों के बीच में सिर्फ यही एक फर्क है अगर उन्हें काटा चुप जाए तो वो कहेंगे आई स्टेप अंदर थौन मेरा पैर काटे पर पड़ गया और इसी बात को हम इंदुस्तानी कहेंगे काटा मुझे चुप गया जैसी कि काटा खुछ चलकर आया हो और पैरों में चुप गया तुम अपने गलती दूसरे पर ठोप रही हो वाह सर क्या मिसाल दी है सीधी दिल में चुप गई तुम्हें मजाग सूज र चुप का दोस्त अरे तूझे है अरे आके फार फार क्या देक हो हम का पहचाना नहीं हम पुहार बच्पन का दोस्त है शगून अरी जया ही हमार निया टीचर आया है यह हमार बच्पन का आउ है तो है एक हई क्लास में हम दोनों पड़त रहें लेकिन उका है कि हम फेवी कोई की तरह ही हाँ चिपक के रहेंगे और यह सुस्रा बड़त पड़त आध हमाद टीचर बनकर यहीं हाई कवा अपनी जागा पर जागा अरे हमका बॉलने थे का बॉलने में इंकम टेक्स है का अरे तो क्यों कि उपकत यह बहुत आउ था का था अगुन कुछ दिमाग नाम की चीज है या नहीं मैं यह आका टीचर हूं और तुम मेरे स्टुडेंट इज्जा तो तमीज से बात करो अच्छा बच्पन में तो बहुत बड़ी-बड़ी बात करत रहे कि तु हमार दोस्त है हम जान है तु हम तुहाल ये कुछ भी कर सकत है और अज हमका हमका तमीज और इज़त सिखावत हो अपनी जगह पर बैटो बैटो वहाँ कि अपनी जगह जाके बैटो वहाँ जाइत है तु कहीं तो हम जाइत है लेकिन हमका तुसे यह उमीद ना ही थी अरे भूल गया हूँ दिन जब स्कूल के बाद चने खाका घर को जाया करता था अरे गुल्ली डंडा कंचे पतंका साथ ता हमार और यह एक ही जटके में सब कुछ तोड़ दियो छोड़ो मामा शांत हुई जाओ अर कैसे छोड़ो भांजा हमार दिल दिख्वाया आई आज मैं तुम लोगों को लिट्रेचर में एक तुम खड़की हो गई बैल सर बैट जाओ कोई बात नहीं आज पहला दे में कम से कम एक लाइन तो पड़ाऊंगा बैट जाओ सर केम स्पीरियर्ट चैया कर्ल्स बॉइस अर्य अर्य अजया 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 आधिया बाबा वुचाए तक हादगाड़ी में पहुंचा दे नहीं बेटे तुम जरा पीछे से धक्का देलो बस अरे आए आए ये जवानों का काम है आए आए लीजिए आप जित करते हैं तो ज़्या आया वए टीछे को तुम जरूरुछ ज्यादा ही तंकरनी हुँ औरना ही पड़ेगा ना अट हर अट है अ करल शुब आ यह फोल्रिय यह ए तुम्हों हार क्यों गुमरी हो और स्कूल में छुट्ट्टि हो तो तो उसन में बढ़ाई कर रही चीए, क्यों पढ़ाई करो? Take care sir, bye. Thank you. Good morning sir. Good morning. Thank you. अपने वक्त परबाद नहीं करना चाहता, अपनी किताब देना? यह लेजिये sir, मुझे तुमारी किताब नहीं चाहिए. तुबेट, मेरी किताब में कोई नुक्स है sir. बस नहीं चाहिए, क्या दिया न? आप भरी क्लास में मेरी इंसल्ट कर रहे है sir, आपको वज़े बतानी होगी, आखिर आपको मेरी किताब क्यों नहीं चाहिए? मैं वज़े बताना जरूरी नहीं समझता, जो अपनी सीट पर जाकर बैटो. अरे ओ आजे, हमार मतला भे sir, कल तुमने किताब खोली तो घंटी बच गई, आज कई ऐसा ना हो कि किताब भी ना खोले और आऊ हो जाए, कहा हो जाए? आओ, यह मा पेक तुम धगड़ते रहोगे, तो हमका पढ़ाओगे कब, भाई हमार पढ़ाई का नुक्सान होत है ना? मुझे पता है तुम्हें पढ़ाई का कितना शौक है शगुन, अपनी सीट पर बैढ़ जा तुम भी. मामा आओ, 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 आपनी किताब दो, थैंक्यू सर्, औरत, औरत के बारे में आज मैं तुम्हें कुछ खास बाते बताना चाहता हूँ, चानते हो, औरत, औरत कब खहलाती है, वैसे यह है तो बहुत ही बेतु का सवाल, लेकिर इस वेरी वेरी, स्टेल अप, स्टेल अप, यह क्या कर रही हो तुम, मैंने क्या किया है सर्, तुम्हारी यह हरकत देखकर ही तुमसे बूचाओ मैं, पता नहीं नहीं क्या हो गया है, जब से आय है मेरे पीछे ही पड़े हुए है, ए अजे, येस जया, अगर किसी वज़े से तुम्हारे तुम क्या करोगे, ज़रा करके बताओ, हाँ, और तुम नीला, और तुम सब लोग ज़रा करके बताओ, अगर मैंने ऐसे किया, तो यह मुझे क्यों डाट रहे है, सर आपी कर रहे है, टेको जया, तुम एक होना स्टूडेंट हो, तुम हर सब्जेक में नंबर वान हो, लेकिन मेरा स्कूल में दूसरा दिन है, मुझे एक लेसन तो पढ़ाने दो, तो मैंने कब रोका है, सर, पढ़ाइए, आज मैं सबसे पहले तुम्हें, बाई, शागून, अरे का हुआ मामा, इस सड़े हुए तबेले की भ्यास की तरह काहे बैठे हो, अब क्या बताए भानजे, आज हम क्लास में सो गए थे न, उस सुसरे मास्टर आजे ने हमका एक हपते के लिए बेंच पर खड़ा होने की सजा दी है, अब हमार चटी छोटी छोकरिया के सामने शरम लागत है न, नीचे से सब आउ, हम क्लास में नहीं जाऊंगा, अरे गबराते का है हो मामा, हम तुम का है संदर की बताऊंगा, अरे तरह कान को यहां लाओ, आउ, आउ, गुद मॉनिंग, प्लीज सिलाम, कल मैंने गदे को बेंच पर खड़े होने के अधे कहा था, लगता है भूल गया है, एक हाँ, तुम्हार हुकामी थो पूरा कर रहे है सर, तुमलें कहा की खड़े हो, जबने कहा ना, नीचे उत्रो, इधर आउ, यह क्लास में कच्छा पहन पहन कराने की क्या जरूर हो थी, वो क्या है सर, आज गीम स्पी रड़ है न, इसलिए अच्छा यह इंस्पिरेट सबका है यह सब तो कच्छा पहन करनी है तुम क्या स्पेशल हो सर हमें खेलने में बहुत तक्लीफ होते हैं ना अपने आराम के लिए हम यह कच्छा पहन है तो मेरे आराम के लिए काम करो साथ दिन तक स्कूल में नजर मताना अगराउट अजय हमार बात सुखें आउट आउट इसलिए इसमें हनुमान जी के चरिद्र के वारे में भी बताया गया है जया आज से इस क्लास में या तुम रहोगी या मैं बोलो बाहर को जाएगा सर आप क्यू तकलीफ करते हैं मैं ही चली जाती हूँ सब्सक्राइब क्या पढ़ा रहे हैं बच्चों को सुन्दर कान पढ़ा रहा था सबको कुछ पूछ सकतो हैं से इस विशे में अभी अभी मैंने थोड़ी सी जानकरी कुछ ज्यादा नहीं पूछूँगा वाट इस सुन्दर कान आप में से कोई बता सकता है सुन्दर कान की शुरूआत में रामचंदर जी को याद करते हुए अशोका वाटिका में माता सीता रोने लगती है ठीक उसी तरह दूसरी तरफ रामचंदर जी अपनी प्रिय पत्मी सीता जी के बारे में सोचते हैं कि वो कैसी होगी और कहां होगी और इसी सोच में जंगल में भटकते हुए वो भी राने लगते हैं ठीक उसी समय रामभग थनुमान माता सीता से अशोका वाटिका में मिलकर उन्हीं श्री राम की मुद्रिका देते हैं माता सीता मुद्रिका देखते ही अपने ब्रहम से मुक्ति पा लेती है और उन्हें फौरण एक दूसरा ब्रहम सताने लगता है क्या वो दुबारा श्री राम की दर्शन कर पाएंगिया नहीं ठीक उसी तरह जब रामभग थनुमान वापस लोटकर श्री राम को सीता जी के बारे में बताते हैं तो उन्हें भी अपने ब्रहम से मुक्ति मिलती है और उन्हें फौरण एक दूसरा ब्रहम जकर लेता है कि सीता जी से उनकी भेठ हो पाएंगी या नहीं श्री राम और सीता जी को लगे इस भ्रहम से छुटकारा दिलाने वाला ही सुन्दरकांध है बस सर हमारे टीचर ने हमें यहां तक ही पड़ाया है कितनी खुटसूरती से बच्चों को समझाया है आइं वेरी हैपी यूर रियली अ गुड़ टीचर एक्सिल्ट आइमस्ट से गड़ ब्लेसिंग्या पाथ है बहुत कुट चलिए सर अब भी मेरा बाहर जाना जरूरी है या थांक यू दुटप्स्पान थाँ पाँ दुटप्स्पूर्ट थांक यूर्ट यूर्ट थांक प्यूर्ट कि यह तुछ है तुम रुको पहले मुझे फॉन करने दो मेरी गल्पन्स हो जाएगी प्लीज चुप पहले मैं फॉन करूंगी क्या बात है सर आप कुछ पारिशान लग रहे हैं कि इस महिने का ठेली फुन का बिल कितना आगता है देखो मैं कभी इतना फोण करता है नहीं है अगर मुझे फोन करना ड में जाड़ा हो इतने पलिशे कभी आते हैं है क्या मुझुध्य एक अरै अरे अब प्पोन क्यों रख रहे है बेटी से बात करते हुए बल हो गया वेट हमारे प्रिंसिपल साब बहुत ही अच्छे है वो बिल खुद देते हैं पता है आपको मैं आपके साथ एक और घंटे तक बात कर सकती हूँ एक घंटा अटेंशन अटेंशन प्लीज एक कुछ केवरी सुनिये आज हमारे साइंस और मैथ कर दोनों टीचर नहीं है क्या बात है क्यों शोर मचारे हो इतना आपका पीरियड नहीं है जानता हूं मगर प्रिंसिपल साब ने मुझे इसलिए भेजा है ताके तुम लोग इतनी शरारत ना कर सको कि आसपास के स्टूडन्स भी पढ़ना सके आओ चंके प्रेजन से निलम आयू सूर कोवेंद मौजूद हूं सर सो नाम लगता है मेरे आने से तुम लोगों कुछ ज़्यादा ही दुख हुआ है नहीं तो और क्या सर खुशिया मनाए सोचा था दो पीरे खाली है नाचेंगे गाएंगे खूब मस्ती करेंगे अगर तुम लोगों के नाच गाने और मस्ती में मैं भी शामिल हो जाओं तो किसी को एत्रास तो नहीं होगा वाट यह क्या कह रहें सर सही कह रहा हूं सो कमान जॉइन में करेंगे नाच गाओ फिल्म दिखाओ माच मजे की यह घरी नाच गाओ मौच मज़े को उम्र पड़ी है पड़ने की है ये घड़ी आदत बुरी ये फिल्म की बाते करो तुम इल्म की और मौच मज़े को उम्र पड़ी है पड़ने की है ये घड़ी चंकी प्रसेंट सिर नीलम ये सिर वीर भगतिंग फासी चड़ा मनोच शहीत में अच्छा लगा गोविंदा क्या है सर सोना आई हो हिष्ट्री में क्या है पसंद तुम्हें दिखला मुगले आजम हमें कैसे लाए आजादी गानी जी को याद करो उस आजादी का फाइदा हमको कुछ का उठाने दो बजादो उठादो फाइदा उस आजादी का आदद बुरी ये फिल्म ची बाते करो तुम इल्म की हे नचो गाओ की में दिखाओ मौच मजे की ये घरी हर मौच मजे को उम्र पड़ी है पड़ने की है ये घरी कि मौच मे補ी का किताब कहाँ है घर भूलाया और तुभारी लाई हूँ अब शेक्स पीयर खोलो जरा क्या कर रहे हो पेंसिल छिल रहा हूँ और तुम क्या ही डारी हूँ देश झाने वह है साइकोलोजी लर्क लर्की मिले वह Willi अंग्रेजी लिट्रेचर का अब वाकि हर घंटा हम चीनेचर रोमैस कड Spec आदत बुरी ये फिल्म की बाते करो तुम इल्म की आए नाचो गाओ फिल्म दिखाओ मौच मजे की ये घरी और मौच मजे को उम्र पड़ी है पड़ने की है ये घरी आदत बुरी ये फिल्म की बाते करो तुम इल्म की कि रुको में लेस बांजी आउच ये क्या बेहुदा मजाक है क्या तुम्हें स्कूल में यही सिखा जाता है मैंने क्या किया तुम अच्छी तरह जानते हो तुमने क्या किया है मैं ऐसे गंदि हड़कत करते में तुम्हें शरम मैं मैंडम क्य लगाने से फुटबॉल कैसे हो चलती है शाहिद तुम्हें नहीं मालूं कहीं पीजा सकती है मैंने Пड्रकत की कुई हर Neी की घंजन tej तुम्हारे sommes बहुत ताकतवर हो तुम हाँ छोड़े मेरा हाथ चोड़ो मेरा कमा चोड़ो, come to the bus come on, get inside, get inside, quick, come on, come on get in, get in, get inside हाथ, हाथ, हाथ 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 हाथ, चल उल चल चल उल कर दो कर दो फप्नी जगेशे को हिला, की कुबिनी जोलुगा हाथ, पुर नालुगा, सबको तर्दलली बेवल्टो तर्दलली बेवल्टो तर्दलली बेवल्टो अब बाइब दो आई, उन अब तेरा जिन्दा रहना ठीक नहीं है, कुटे आई, आई कुटे आई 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 इस बात का किसी को पता ना चले कि इसकी गरभतारी में मेरा कोई हाथ था मुझे अपनी फिकर नहीं है लेकिन स्कूल के उन बच्चों की है ऐसा नहों कि मेरी वज़े से उन पर कोई आज आ जाए आए अंडरस्टेंड मिस्टर जे लेकिन तुम नहीं जानते कि तुम ने इस देश के लिए कितना बड़ा काम किया है इस बात को राजी रखा जाएगा वेल दान थांकियो सड़ थांकियो वेल दल थांकियो सरर एक बात पूछऊं थोड़ी देर पहले जब गोविन ने आपका हाथ पकड़ा था तो आपने ये कहकर हाथ छुड़वा लिया कि तुम बहुत ताकतवर हो और इससे आपने अज अनतिए स्टूडेंट है कि सजा देने से स्टूरी से बदलाव नहीं आता और मैं गोवन में बदलाव देखना चाहता हुआ अब जोटे ग्रिफतार हो गया है और हम लोगा पर हाथ धरे बैठे उन कुतों ने उसको जकर लिया हमारे शेर जैसे भाई को कुतों की फाउच ने जकर लिया प्रण प्रण अपना बादा पूरा नहीं कर पाएंगे और आज तक हम ने अपना हर वादा पुरा किया है और ये भी करेंगे का बात है मामा चारे स्टूडेंट्स मैदान मा है तुम यहां अकेले क्या कर रहे हो हमार साथ दिन की छुटी की ना हूँ सुसरे आजेने ये बात पर हम ना पिकनिक पर जा सके ना मज़े उड़ा सके गर में पड़ें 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 बेंगन की तरह रहां शड़ गहां हम एकर ऐस म१डले जल III की लेकिनी जया की किताब मैं का रख रहे हो तुम इस तो का बाद में बदा चले चल आउस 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 गूर्णिंग आप आज आपने टाए नहीं लगाई है सर्थ क्यों टाए लगा बेना मैं पढ़ा नहीं सकता गुस्सा क्यों होते हैं सर लेकिन आप टाइम में ज्यादा हैंसम और स्मार्ट लगते हैं हुआ होप आज तुम लोग में से कोई शरारत नहीं करेगा क्योंकि आज मैं जो लेसन पढ़ाने वाला हूं वो बहुत ही इंपॉर्टन और इंट्रेस्टिंग है का बाते मामा तर इतने बुरी तरह काहे चाओंके हिताब बाबम रख दिया होगा मामा आउँ आउँ चैसरा भाराना मैं सब येस लागत है कि बहुत वी इंट्रेस्टिंग लेसन हुआ है उका है कि पहले सर जैया को समझाएंगे ओका बाद जैया हम लोगन को समझाएगी ओका बाद कहा होगा देखो जैया ये पहली या बेकरार है आई बहार है आजा मोरे साजना देखो जया, यह पहली बार है, पहला खत है, अगर किसी के हाथ लगया तो हम दोनों की बहुत बदनामी होगी, be careful. तूरी, तूर तुझे अकले में बाहर क्यों लायत है, और यह तेरे हाथ में चिट्टी कैसी, सर ने दी है, I love you, oh my god, मुझे विश्वास नहीं हो रहा, यह सर के अरकत हो सकती है, विश्वास तो मुझे भी नहीं हो रहा है, उन्हें क्या सूचा है, इस कट का जवाब देगी, यह तो बहुत इंट्रिस्टिंग मैटर है, तो तमझ कर बताऊंगी, तो तमझ कर बताऊंगी, गुद मॉनिंग, प्लीज सिलाओं, तायली जी, अब मुझे तुम्हारी किताब की कोई जरूत नहीं, मैं खुद दुकान से खरीद कर लाया हूँ, चाहकर बैठ चाहूँ, मामा, लागत है आज फिर हम लोगन की पढ़ाई नहीं होने वाली, आज का रख दिया है तुमने, मामा, आओ, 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 जैया, लागत है कि मास्च जी तुमका कुछ सम्झाना चाहत है, जाओ उनका साथ, शावन, बहुत हो गया मास्च जी के साथ, महँ दो खोन, छोड़ दो उसे, जैया, पीज कम आऊओ, जैया, मास्टर के आउ में क्या है जैया के आउ में मास्टर के दिल में जैया, जैया के दिल में मास्टर ये दिल जैया देगी मास्टर को, मास्टर को जया, यह दूसरी बार है, यह दूसरा ख़त है इस वर्ट मेरे दिल और दिमाग में ऐसी हाई, चल मचरी में बयान नहीं कर सकता बस इतना समझ लो, मैं भहुत बेचेन हूँ समझने कोशिश करो क्या बात है, दूसरी चट्टी तेख, अगर तू सर को नहीं चाहती, तू मुझे बता दे, मैं सर को जवाब दे दूगी अभी तक मैंने उन्हें जवाब नहीं दिया, इसका मतलब यह नहीं, कि मैं उन्हें चाहती नहीं अगर शॉष्टों सटीू नहीं की अजिस तू मच्श अरे कुछिए और समय को नशना अंदास करता remember तुमको वर्निंग दी, इसके बाव जो तुमने तीसरा लव लिटर लिका हुआ वे अपने टीचर को, अपने घुरु को, हद होगी पे शर्मी की. अगर Mr. Ajay की जगा कोई दूसरा होता ना, तो तुम्हारी जिन्द की बरबाद कर देता. अरे यह तो इनकी शराफत है, कि उन्हें सीज़ा कर मुझे से कंप्लेंट की. सर, आप मुझे कुछ कहने का मौका तो दीजिए. तुमको कुछ कहने की जरुगुरत नहीं है. क्यों नहीं है? अब एक तरफा बात सुनकर मुझे डाट नहीं सकते सर. मेरी भी तो बात सुनिए, मुझे क्या कंप्लेंट करनी है? तुमको क्या कंप्लेंट हो सकती है? तुम्हारे लेटर तो सामिन रखा हुआ है. लेटर है, लेटर है. यह आप क्या कह रहे है, सर? इन्होंने मुझे लिखा है क्या वक्वास करी है तुम अपने दिल पर हाथ कर को यह लेटर मैंने लिखा है और नहीं तो किस ने लिखा है याद कीजिए जब आपने मुझे पहली बार यह लेटर दिया था तो क्या कहा था अगर किसी और के हाथ लग गया तो हम दोनों की बहुत बदनामी होगी यहीं ना और क्या करता मैं तो मैं तो मैं बदनामी और गलत रासे पर चलने से रोगने के लिए, क्या करता? अगर ऐसी बात है, तो दूसरा लेटर देते वक्त ये क्यूं कहा था? कि इस वक्त मेरी दिल में, मेरी दImag में कैसी हलचल मची हुई है, ये में बता नहीem सकता, बस इतना समझ लो कि मैं बहुत बेचैन हूँ अरे क्या मुश्य बढ़े तो मेरे किसम खा रही है मतलब दुनम्त से एक तो जूड पुल रहा होगा तो मेरा मरना तो पक्का हो गया आप मुझे बताना पड़ेगा ये खलत किसी लिखाए अगर आप मुझे पर शक कर रहे हैं तो मुझे स्कूल में पड़ाने का कोई हक नहीं है मिरवानी करके कल आप मेरा इस्तिफा मन्सूर कर दीजिए अरे ने ने आजया बबू मैं आप जैसा कावी टीचर नहीं खोड़ सकता इनक्वारी बात में होते रहेगी फिला मैं इस यादा नहीं होगी बच्ची की पढ़ाई का नुकसान हो जाएगा कोई नुकसान नहीं होगा सर यह उसल में बैटकर पढ़ लेगी शीदा इंटेलिजेंट गर्ल बस कीजिए अब बेकार में मेरी तारीफ करने की कोई जरूरत नहीं मुझे स्कूल से बंदा दिनों के अगर लड़कों को इस लो लेटर के बार में जरा सबी खबर मिल गई तो तो हंगा मकडा करतेंगे कि अगर कि अगर कि अगर पूछोना क्या हुआ क्यू हुआ कब हुआ दो जवा दिल में जो होता है सब हुआ ताका ताकी जाका जाकी देखा देखी हो गई लड़की ती कम सिन देखते ही खो गई फिर क्या हुआ मामा लैला बेचारी का करती नजरिया मजन से लड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजन से लड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजन से लड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजन से लड़ गई वो तो चतुर चालाक बड़ी थी किसने उसे बनाया अर नाच नचाती थी वो सब को किसने उसे नचाया एक जवा चैला अलवेला अपने शहर में आया प्यार की उसने प्यास जगादी ऐसा जादू चलाया मजनू बेचारा का करता कि लैला खुद पीछे पड़ गई पड़ने को आई कुछ और सबक कुछ और ही पड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजनू से लड़ गई लैला बेचारी का करती नजरिया मजनू से लड़ गई कि लैला बेचारी का मजनू सकतिता कि लादी नजरिया कि अप गई हादी का कि लुपर लादी से लादी जादी नजरिया रूज कि अवग्या यूज कि व्यूज नजरिया चटपट चटपट नटखट प्रेमी प्यार के तत पूँचे पंसी की धुन सुन राधा जू चमना तत पूँचे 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 जवां उम्र का लड़का है और लड़की नादा नादा कैसे इन में प्यार हो गया सोच कि हूं मैं है राव किसी से भी हो सकता है ये प्यार तो है बस प्यार प्यार कोई सी माना माने ना कोई दीवार आशितों की यही आरजू दोनों यूही रहे रूबरू अल्ला हूँ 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 रीत बड़ी जिदवाली की जिस पर अड़ गई अड़ गई पड़ने को आई कुछ और सबक कुछ और ही पड़ गई लैला पेचारी का करती न जरिया मजनू से लड़ गई कि अड़र्ख idor से बाग युखरे तुम हम तोहर का इंतजार कर रहे थे यूँ पी बताने के वास्ते कि फिरफी प्रेम पत्र जैणने तुमको नहीं लिखा है कुं कि arbeitet अ ब्वकैं डाल दी हम सच बोलत है हलो जया जया अंग्रेजी में एक कहावत ही इस एजी डिस्ट्रॉई बट हाट टू बिल्ड पिला सोचे समझे प्रिंसिपल साफ से शिकायत करके मुझसे बहुत बड़ी गल्पी है असल में शरारत शगुन की थी मुझे माफ करे सर एक लड़की का नाम एक लड़के के साथ पहली बार शादी के कार्ड पर छपता है लेकिन मेरा नाम तो आपके साथ स्कूल की कंपाउंड से होस्टिल के बातरूम तर लिख दिया गया है अब हमारे पास एक ही राष्टा है सर कि हम सच मुझ एक दूसरे के ही हो जाये भूष में हो जया। चग नहीं तुम किससरा बात करी हो जया देखिए सर इनकार मत कीजिए रात को थोड़ी देर सोचिए मेरे बारे में मैं वादा करते हूं सारी रात आखों आखों में इकट जाएगी और सुबह जब आप स्कूल आएंगे तो आपका ये फैसा खुद में खुद बदल चुका होगा गुद मॉर्निंग सार गुट अप्टे भर तो स्कूल में सर खपाते रहते हैं सर एक संदे को छुट्टी मिलती है वो भी फूलों को सताने में गवा रहे हैं कभी तो लाइफ इंजोई कीजिए निलम ये सर लड़की तो होस्टल में रहती है इस सुबसमा तुमारे घर में क्या कर रही है इसका जवाब मैं देती हूँ तू जा यहां से अरे जाने आँ बात दरहसल यह है सर कि मैं होस्टल छोड़कर आपकी पडोसन बन गई हूँ मेरा मतलब यह है कि मैं पानी पूरी शर्मा जी के घर पेंग एस बन कर आई हूँ खाने पीने और रहने का सब मिला कर एक हजार रुपया महीना देना पड़ेगा बस यह सोच में पड़ गये सर मैंने तो आपको उसी दिन कहा था कि दुप के तुफान में से खुशी की किनारे पर पहुंच जाना ही सुन्दरकांड है और मेरा सुन्दरकांड है आपको ढू क्योंकि तुम्हारी इच्छा कभी पूरी नहीं हो सकती अरी दूआ नहीं दे सकते तो कम से बद़ा तो मत बीजिए जैसे तो यह मेरी पहली और आख्री इच्छा है मैं भी देख क्यूंक्य पूरी नहीं हो तेक हो जाया मेरे हाथ में जाड़ी कातने वाली कैंची है एसा क्योंकि आपका गुस्ता भी अब मेरा इरादा बदन नहीं सकता बाइग कर स्कूल अकेले मच चले जाना मुझे भी आपने स्कूटर पर बिठा कर ले चलना रास्ते में खुब मज़ेदार बाते करेंगे नमस्ते जी नमस्ते बेटी तुम अंदर जाओ जी आप यह अंदर चलिया न मैं कबाब में हड़ी बनकर क्या करूंगी मैं यहीं ठीक हो अच्छा आईए जी अरे सोनम यह सब क्या चक्कर है तुम मिक लड़की और सर को अंदर जाते हुए देखा तो मैं भी कई दिनों से देख रही हूं हर दूसरे तीसरे दिन यह और अलग लड़कियों को लेकर सर के पास आती है कुछ तो बाहर बैट जाती है और लड़की सर के साथ अंदर चली जाती है और फिर लड़की बाहर कितनी देर बाद निकलती है कोई 15 मिनिट में निकलाती है तो किसी को आदा घंटा लग जाता है कि इसे क्या चक्कर है सार ऐसा कैसे कर सकते हैं जी लड़की जब बड़ी हो जाती है तब वो औरत कहलाती है नो नो आपने मेरे सवाल का जवाब कुछ ठीक नहीं दिया कि आप मेरे हर जवाब के बाद इस तस्वीर की तरफ क्यों देख रहे हैं यह मेरी दाती है आज वो इस दुनिया में नहीं है लेकिन आज भी जब मैं उस तस्वीर को देखता हूं तो यू लगता है जैसे वो मुझसे बाते कर रहे है एक आखरी सवाल जी और घर में दिया क्यों जलाती है अंधिरा दूर करने के लिए सिर्फ अंधिरा दूर करने के लिए हाथ रोशनी करने के लिए और क्या वो दिया जलाने से रोश्णी तो होती है लेकिन मेरी दादी कहती थी कि घर में दिया इसलिए जलाया जाता है ताके घर में सुक आए शान्ती रहे लक्षमी बढ़े आप समझ गई ना कि देखिये मुझे गलत मत समझिये लेकिन ये लड़की भी मुझे ये आप क्या कह रहे हैं मैं आपको कैसे गलत समझ सकती हूं आप एक अनात लड़की से शादी करके अपना घर पसाना चाहते हैं ये तो बहुत ही नेक काम है वैसे आप फिकर मत कीजिए मेरे अनात आश्र मे साड़े तीन सो लड़किया है जब तक आपको अपनी पसंद की लड़की नहीं मिल जाती मैं बराबर यहां आती रहूंगी शुक्रिया मुझे लड़की में ज्यादा कुछ नहीं लड़की पड़ी लिखी हो समझदार हो और मेरा घर बस आ सके बस यही कुछ गुन चाहिए रोको रोको भया ही रोको आप टीचर अजय कुमार सक्सेन का घर बता सकते हैं जी मैं ही आजय कुमार सक्सेन मैं शिवननन अनाथाश्रम से आई हूं मगर रोज यो औरत आती वो जी उसकी तबर ठीक नहीं है इसलिए नहीं आई वो अच्छा अच्छा कोई बात कहिए मैं लड़की दिखाने लाई हूं लड़की मुस्लिम है आपको कोई अतराज तो नहीं होगा नहीं नहीं मैं जात्पा धर्मरम नहीं मान। आओ बेटी असलम वालेकुम वालेकुम असलाम चलिए अंधर चलिए आए ये लो अपना इनाम अच्छी एक्टिंग करने का आप चलो पूछने की जुरत कर सकता हूं क्यों नहीं बड़े शौक से लेकिन मैं भी आपसे कुछ सवाल पूछना चाहूंगी हां हां क्यों नहीं क्यों नहीं पहले आप पूछिए अच्छा तो यह बताईए गाई बच्छरे को जब जरन देती है तो बच्छरा फॉरण मा का दूद वहां है यह क्या सवाल हुआ आप ही बताईए जानवर तो बेजुबान होते हैं हम इंसानों की तरह अपने बच्छे को बोल के बता नहीं सकते फिर भी उनमें सोचने समझने की सौलेट कैसे होती है बिना बताए अपने मा के स्टन से दूद कैसे पीते हैं अगर यह सवाल आप मुझे से चीचर से पूछने के बजाए एक आम आदमी से पूछेंगे ना तो वो भी उसका जवाब देतेगा यह सब कुद्रत के करिश्में यूनों जानवरों के बच्चों का अपनी मा के स्टन को ढूड़ने का सेंस फिफ सेंस कहलाता है पांच वार अच्छा समझता आया है शादी के वक्त अचानक इतना ना समझ हो जाता है जो इंटेव्यू लेने के जरुवत पड़ती है पूरा नहीं मानना मगर आप किसी स्टेनो या टाइपस्ट का इंटेव्यू ले रहे हैं जो आपसे यह कहें कि उन्हें 10 सालों का एक्स्पीरियंस है तो आप भी मुझसे कुछ पूछना चाहेंगे नहीं नहीं अब जरूर पूछिए हो सकता है जो मैं नहीं जानती वह आप जानते हो तो मुझे भी जान लेना चाहिए ना ठीक है और अप घर में दिया क्यों जलाती है मुश्किल सवाल लग रहा है न कोई बात नी टेकर ओन टाइम आराम से सोच कर बताईए और अगर भी ना बता पाई तो मैं बताऊंगा अलग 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 मकसद के लिए जलाती है एक गरीब और अपनी कुटिया को रोशन करने के लिए जलाती है एक तवायव अपनी महफि को सजाने के लिए एक पुजारन भगवान को खुश करने के लिए और एक घरेलू और इसलिए दिया चलाती है ताकि उसके घर में लक्षमी आए शांती रहे और सुख बड़े गुड वेरी गुड एक अगरी सवाल आपको गाना आता है क्यों नहीं आता होगा तो शादी न आप लोग आराम करती हैं तो क्या पूस्तिन मेरे पैर दबाओगे अ क्यों नहीं तो फिर मुझे गाना आता है तो फिर गाये ना उसके लिए आपको खुबसूरत वादियों में जाना होगा गुड जहां चारों तरफ हर्याली ही हर्याली हो जहां एक तरफ आसमान से बाते करते हुए पहाड हो तो दूसरी तरफ पानी का खुबसूरत झर्ना जर्ना हाँ और हम 30-40 लड़कियों के भीज खेरे होंगे दिल का पंची बोले सांसों की बंसी बोले कुकु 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 तेरा भी दिल बोले कुकु कुकु मेरा भी दिल बोले कुकु कुकु मुझको पसंद तेरी कुकु कुकु तुझको पसंद मेरी कुकु कुकु जोता खाव में है वो सावने रोज करेंगे हम कुकु कुकु दिल का पंची बोले कुझा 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 तख़ट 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 तख़टॉ मैं तुम्हें व सारजा अच्छा है तुझे अच्छा है नसीब में रफाया तुझे में तो मैं हूँ सारा जाच्छा है तुझे अच्छा है नसीर में रफाया तुझे आगई यादा तेरी पसंद मुझे कर लिया तूने राजा मंद मुझे उसित हाब में है वो सामने रोज करेंगे हम कुदक दिली का पंची बोले कुदक सासों के बंसी बोले कु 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 तेरा भी दिल बोले कु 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 मुझको पसंद तेरी कु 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 तुझको पसंद मेरी कु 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 जो था खाब में है वो सामने रोज करेंगे हम कु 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 तक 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 तई था तक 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 तई था हम कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-कु-क की फलसी बोले कुकु कु कु तेरा भे दिल बोले कु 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 मेरा भे दिल बोले कु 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 वो वो जो तुम्हारे साथ औरत थी वो कहा गई कोई खास बात कहनी है उनसे ने पस यही कहना था कि मैंने तुम से शादी करने का फैसला कर लिया है लेकिन आपने तो अभी तक मेरी शकल देखी भी नहीं शकल मेरी लिए एहमियत नहीं रखती I don't believe in face इंसान का दिल और इसकी सीरत अच्छी होने ची बस are you sure very much शकल देखने के बाद अपनी बात से मुखर तो नहीं जाएंगे मेरा नाम अजे कुमार सक्षेना है मैं एक बार किसी को जबान दे दूं उससे पलटता नहीं हूं थैंक्यू सार इसमें थैंक्यू सार ऐसे मत देखिए अपने जुबान भी है आप अपनी बात से हर्गिस नहीं पलट सकते हैं तो प्लीज एक बार ट्राइटो कीजी शादी करके हां सर हमारी सहली का दिल मत तोड़िये यह बहुत प्यार करती है आपसे अपने टीचर के साथ इस तरह की बाते करते ऐसा बेहुता मदाग करते शरम नहीं आती तुम ल तुम मेरी स्टूडेंट हो इसलिए मैं इंकार कर रहा हूं कि ये मेरी जिंदगी का सवाल है तो कैसी बात करती है तू मेरी साथ फिकर मत कीजिए मैं जया को समझाता हूं जया एक मिनट प्रीज अब मैं आपकी स्टूडेंट नहीं हूँ और स्टूडेंट ना रहू इसलिए मैंने ये काम किया है बस यू समझ लीजिए आज से मैं आपके लिए जया और आप मेरे लिए अजय फिर अजय अजय बाबू आउँ आज के बाद हमको आपकी और आपको हमनी परवा करने के जुरूरत कौनों नाहीं है और आज के बाद हम आपको तंग भी नाहीं करेंगे पूछो क्यूंकि कल हम सोबा टीचर के साथ आउँ करने वाले हैं का करने वाले हैं साधी यह रहा हमरा साधी का कारश आसी रोदेने जरूर आना हाँ हाँ है जो बाजी जरा यह आएंगी हाँ अरे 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 हमने होने वाली जोरू है इका कोले में कहें कोले जा रहे हो स्कूल का जरूरी मैटर है शगुन बस एक मिनदे आऊ यह क्या सुन रहा हूं मैं शगुन आपका स्टूड़न्ट है और आप उसे शादी कर रही है आजे बाबू आज तक मुझे कई लड़के देखने आये लेकिन उन्हें शादी के लड़की नहीं बैंक चाहिए सब मुझसे यही सवाल पूछते हैं तुम दहेज में क्या दोगी आपको मालूमें शगुन ने मुझसे क्या कहा उसने कहा है मैं तुम्हें बहुत खुश रखूँगा उसे तो सिर्फ मेरी शादी की रजामंदी चाहिए थी सो मैंने हां कर दी शगुन आपका स्टूडेंट है सो वाट अजे बाबू किस कानून ने कहा है किस किताब में लिखा है कि स्टूडेंट और टीजर शादी नहीं कर सकते कि यह शगुन और टीचर साथ साथ क्यू है मुझे सब पता है अब आप क्या कहते हैं जब देखिए तो टीचर स्टूडेंट टीचर स्टूडेंट करते रहते हैं अब है आपके पास कोई जवाब है जब मैं स्कूल में बढ़ता था तब एक टीचर अपने स्टूडेंट को भगा ले गया और जानते हूं स्टूडेंट के माबाप ने क्या किया खुद कुशी कर ली आज तक वहादसा मेरे दिल में खटकता रहता है सवाल भी खुदी करते ह और जवाब भी खुदी देते हैं आपके दिल की बात आप जाने मगर आज मेरे दिल ने ये फैसला किया है ये है हमारे प्यार की पहली सीड़ी ये क्या तुम्हारे कमर का पट्टा है ये मंगल सुत्र इसकी इज़त करना सीखोगा देखो जाया मैंने प्रिंसिपल साब से वादा किया है कि किसी भी तरह में तुम्हें मना लूँगा ये फजुल की बाते छोड़ो और सिरफ पढ़ किसी और के बारी में सोच भी नहीं सकती, मैं आपको एक हफ़ते की महलत देती हूँ, आठवे दिन आपको ये मंगल सुत्र मेरे गले में पहनाना होगा, वरना जो कहानी आपने मुझे सुनाई है, उसे मैं दहराऊंगी। क्या मतलब? यही कि आपकी स्कूल का एक टीचर एक स्टूडन को भगा ले गया था और उसके माबाप ने खुदकुशी कर ली, अब आप अपने स्टूडन से शादी नहीं करेंगे तो वो इस समुंदर में डूब कर खुदकुशी कर लेगी और बदनामी होगी आपकी, अब पैसला आपक गुद्बाई लगता है सौर आगाए, मंगर स्कूटर के बज़ा टैक्सी में क्यों? आउ, इका अजय बाबू, अचानक आउ कर लेओ, नमस्ते भाबी, हमका बताय तक ना ही अजय बाबू, ये कैलकुलेशन आपने बहुत अच्छा जमाया, एक माली, दो फूल पधाई हो अजय, अरे क्या कर रही हूँ ये? ठरो तुम, रिवाज के मतादिक जब नई दुलन घर में आती है, उसके आरती उतारी जाती है रिवाज के हिसाब से लड़के वाले के रिष्टेदार आने वाली बहों को सोने के गहने भी पहनाते है कौन करेगा इतने सारे रिवाज, मस्तर जी का अपना तो कोई है नहीं, लड़की पहले ये नाथ है, मस्तर जी जल्दी में आनाथ आश्रम में शादी करके आ गए बात जल्बाजी आखेले होने की नहीं है, मिश्रा जी, मैंने पहले से ही फैसला कर लिया था कि अगर मैं शादी करूँगा तो किसी आनाथ से ये तो तुमने बहुत अच्छा किया, वगर रित रिवाज निबाना भी तो जरूरी है आज से हम अजय की पत्नी के रिष्टेदार अजय बाबू, अरे पहले दिरामे भी रामे लेखते थे क्या, कब किसे घर में लाना है, कब किसे किस का किराएदार बनाना है, ये सुर्टाल का संगम आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं वैसे मेरा कैलकुलेशन कुछ और कह रहा था पर आपने तो कुछ और ही कर दिया गुद इवनिंग सा, किम्राचुलेशन्स तुम यहां क्या कर रही हो, फिर और कहा जाओ वाह, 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 इसे कहते हैं जब उपरवाला देता है तो छप पर फाड़ के देता है किसी की पांच उंग्रिया घी में होती है और कोई घी को तरस जाता है पानीपुरी जी, आप खड़े क्यों हैं, बैठिये, मैं ज़रा चाय भिजवाता हूं यह क्या कर रही हो तुम, जाओ यहां से, जाओ सुहागरात की सेज सजा रहे हूं ताकि आपको दूसरी बार याद रहे दूसरी बार, दूसरी बार क्या याद रहे जब मैं दुलहन बनकर आऊंगी तो यह सेज खुच सजा कर रखेगा देखो जया, मैंने सिर्फ तुम्हारी वज़े से इतनी जलदवाजी बार शादी की, ताकि तुम्हारा भविश खराब नहों और तुम दुबारा स्कूल जा सको आपने शादी किसी लिए भी की सर, वगर अच्छा किया, कम से कम इसी बहाने आपको थोड़ा एक्स्पीरियंस तो मिल जाएगा हमारे वक्तिये एक्स्पीरियंस बहत काम आएगा जयाद आप अक्वास मत करो नहीं तो मैं जान चमा डलूँगा मैं एक शादी शुदा आदमी हूँ, I'm a married man आप एक शादी तो क्या, साथ शादी कर लीजे तब भी मैं आपके आठवी बीवी बन कर इस घर में आऊंगी यह मेरा वादा है सर, this is my challenge जज तुम हो और यह कोट भी तुम्हारा है मगर आज फैसला हम सुनाएंगे हमारे भाई को अगर हमारे हवाले नहीं किया गया तो तुम्हारे सभी लोगों को मौत की सजा में लेगी येस ओफी सर, क्या पोजिशन है तकरीब और हमारे सौ आदमें अंदर प्रसे होगे सर और सबसे बड़ी बात यह है कि जज साब भी उनके कब्से में है फायर प्राहिए झाल झाल इसको अच कि आपको याभि को पार उस्ते कहा है कि हर आदे मिनट के बाद अमारे एक एकार को अधनि का गट तोर देगा आप जल्दी से कुछ फस्ता किज़ेश करें अरे मंत्री मेरी रियाए के सिवाई तिरे पस और कोई प्रहूं करें देक टेप्टन, छोटे को उपर लाए जा रहा है छोटे छोटे मेरे भाई रोक क्यों गए कैप्टन अपने भाई को साथ नहीं ले जाओगे अब तो ये तुम्हारी आखों के सामने है तुमसे ही कुछ खदमों के फासले पर हिम्मत है तो ले जाओ इसे ले जाओ लेकिन याद रखो इसे तुम यहाँ से जिन्दा वापस नहीं ले जा सकते इसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े तुम्हें धूर्ण ने अगा है महा तुम … अपने जिस्म में बंबान कर जान देना शर्य तुम्हे ही लोग जानते हो हम भी जान देना जानते है सर्फ इस मात का है себя तुम अपने स्वफ के लिए जान देते हो और हम अपना देश के लिए जान देते एं कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा हम बुल्बुले हैं इसके ये गुल सिता हमारा कि कैप्टन लगता है में बात में पताए जा रहा है कि कैप्टन कि कैप्टन कि क्या चाहते हो तुम मेजर आजाद कालीफुर से ट्रांसफ़रों कर जहां तुम जा रहे थे वहां तुम नहीं यह जाएगा कि थरुम में धो तो बहुत खुश किसमत है सरस्वती जो तुझे देखते हैं यो मासे शादी के लिए फौरण तयार हो गया वरना उसने तो मुझे से कितने मुश्किल सवाल पूछे थे अच्छा लेकिन हो सकता है जो सवाल उसने मुझे से शादी से पहले पूछे हैं वहीं सवालों तुमसे शादी के बात पूछे तो आगरायत के दिन सरस्वती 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 क्या हुआ अरे तुम रो रही हो क्या हुआ किसीने कुछ कहा तुमसे मैं एक अनाथ हूँ मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मुझे आप जैसा पती मिलेगा मुझसे शादी करके आपने मुझ पर बहुत बड़ा इसान किया है अरे मैंने तुम पर कोई इसान नहीं किया मैं एक मर्द हूँ और हर मर्द को एक जीवन साथी की जरूत पड़ती है तुम्हें एक औरत हो और तुम्हें सहारा देने के लिए तुम्हें एक जीवन साथी की जरूत है तुन्हें एक दूसरे के लिए बराबर वी बोर्ट आर सेलिंग इन दे सेम बोर्ट यू फॉलो मी तो चलो चलो आओ बैच वांट सम वाटर अरे ये क्या तुम नीजे क्यों बैठ गई आपके बराबर बैठना ठीक नहीं लगता नहीं नहीं चलो उपर बैठ तुम मेरी बीवी हो खुलाम नहीं देखो सहस्वती मुझे सरफ तीन लोगों से प्यार है नमबर वन मेरी टादी चिनोंने मुझे पाल पोषकर बढ़ाखिए नमबर टू मेरे गुरुजी चिनोंने मुझे शिक्षा दि और नमर तीन तुम से क्योंकि अब तुम मेरी बीवी हो ये नमबर इससे पहले उन किताबों का था लोग मुझे कितावी कीडा कहते हैं ओ हाँ जरो वाँ से मिल्टन की पैरडाइस लाउस नाम की किताब लाना प्लीज जी उस किताब में मिल्टन ने ये लिखा है कि अगर पती-पत्नी एक दूसरे को अच्छी तरह समझ के जिन्दगी गुजारे तो उनकी जिन्दगी स्वर् अरे चुपचाब क्यों खड़ी हो अगा पांचवी क्लास पांचवी क्लास तो फिर तुमने अपना नाम सारस्वाती क्यों रखा मैंने नहीं रखा बच्पन में माबाप ने रखा था मुझे धोका देने के लिए देखिए इसमें मेरी कोई गलती नहीं है जब मैं मुझे चौथी में होना चाहिए जब मैं चौथी में गई तो उस मास्टर ने कहा कि मुझे तीसरी में होना चाहिए फिर मैं तीसरी पास करके चौथी में गई चौथी पास करके पांचवी में गई फिर चौथी में आई फिर तीसरी में आई ऐसा तीन बार हुआ फिर मैं पढ़ी हो गई फिर चोटे चोटे बच्चों के साथ स्कूल में पढ़ने में मुझे शरम आयी मैंने छोड़ दिया अरे सर अस्वती जब मैंने तुम्हें अंग्रेजी में पूछा आती है गुड खाना बनाना आता है तु तो एकदब पगली है रे गर्दन हिलाकर इशारी से कह देना साथ आता है और फिर धीरे धीरे सीख लेना मगर जूट बोलना तो पाप है ना दीदी कोई पाप पाप नहीं है जैसा मैं कहती हूं वैसा कर वरना तिरा घर बसने से पहले ही उचर जाएगा अरे तुम गहरी सोच में क्या पड़ गई मैंने तुमसे पूछा था तुम्हें खाना बनाना आता है आता है चलो शुक्र है देखो मुझे खाने का बहुत शौक है आई जस्ट लव फूड और वेजिटन से ज्यादा मुझे नॉन वेज बहुत पसंद है ऐसी बात नहीं है अगर वेजिटन में को अच्छी चीज मिल जाए तो वह भी मैं खा लेता हूं लेकिन नॉन वेज में मुझे सब कुछ पसंद है चिकन मटन फेश प्राउन कबाब तगडी कबाब पाया गुर्दे कफूरे सुनो सरसुपी जहां तक हो सके मर्ग को बोलने मत देना मगर फिर भी अगर वो तुम से ज्यादा सवाल जवाब करें तो फॉरण बत्ती बंद कर देने से मर्ग का मूर बदल जाता है और वेजिटेरियन में वेजटेबल पुलाओ वेजटेबल पिरियानी वेजटेबल फ्राइड राइस वेजटेबल कॉर्मा अरे बातों से दिल पहलाओगे क्या अरे वां मैं तो समझा था तुम इस मामले में बिल्कुल भोली हो तो अरे दादी मा इस तरह आक्थे फार कर क्या देख रही हो बंकर उन्हापनी आंखें सरस्वती भावी ऑभावी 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 इन्होंने शायद मेरे बारे में यह स से शादी कर रहे हैं मगर जब उन्हें पता चला कि मैं पांचवी क्लास पास हूं तो बहुत हाफसेट हो गए हाँ इसका मतब राज को नहीं नहीं वो तो मैंने संभाल लिया रात को सोते सोते चार बज गए मगर भावी अब अगर उनको पता चल गया कि मैं अनपड होने के साथ साथ खाना बनाना भी नहीं जानती तो पता नहीं और कितने हाफसेट हो जाते इसलिए मैंने सरहिला कर कह दिया मुझे आता है मगर वो रात को कहने लगे कि सुबा जगा देना क्या देकर हाँ याद आया ग्यास काफी अरे ग्यास काफी नहीं लेकिन अब मैं कैसे बनाओ मुझे तो बार्डर लग रहा है अगली कहीं कि इसमें डरने के का बात है हम है ना आरे जरासी भी अर्चन आए तो तुम हमारे से लाट बोले पास चलिया ना जी जकना नहीं आहिस्ता अश्ता अश्ता साब ठीक हो जाएगा हा अब भवाबी अ ठांकू नहीं थांक्यू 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 वाह या कॉफी बनाई है you have made my day रात को मैंने ऐसे नहीं कहा था कि भगवान ने तुम्हारी कुछ बातों को छोड़कर तुम्हें बहुत गुनी बनाया जी जाता है सुबह सुबह तुम्हें इनाम देदू आपको स्कूल पांचने में देर हो जाएगी ना आप नहांकर तयार हो जाएगे मैं नाष्ता बनाती हूँ अरे छोड़ो ना नाष्ते को शोड़ो यह लो तरसुती छोले पूरी और आलू के पराथे तुम बहुत अच्छी हो बाबी थेंक्यू कि पराथा अच्छा नहीं बना किया बाबी ओ भाबी बाबी को क्यों बुला रहे है अरे का बा किया है कeledam हमेशा त्मारी तारी थोरो भजाते रहते हैं या दूबारी क्यों बज्जवाते हैं कि सरस्वती हमें प तो फिर भावी पराशा कैसे लगा अब हम क्या कहें पर हम तो मना कर देंगे सर्मा जी से कि हमारे पारीष का ढोलना पीज़ा करें हाँ डाडा अरे सरस्वादी जड़ा सुरू तो अब भी स्कूल जाने को दिल नहीं कर रहा है क्या ने ने वह बात नहीं है वह क्या है कि स्कूल में मेरे साथ दस पंद्रा कुवारे टीचर भी बढ़ाते हैं इससे पहले क्यों मेरे मजा खुडा है मैं उन्हें बता देना चाहता हूं कि शादी के कितने फाइदे होते हैं तुम सोच क्या रही हों अो जुआ चिक्टिन बिर्यानी और चिकन करी के बारे में हो सके फ्राई भी बिर्जबाद देना है धिको इजद का सवाल है खालका बहुत टेस्टी होना चाहिए ये औक में क्ड़रे भाय का लेने प्योले इन्ग भेंजूँगा चिक् भाबी भाबी तो शकार यह है अब मैं क्या करूं कहां जाओ चिकिन प्राई चिकिन बटन अब मैं क्या करूं क्या नहीं करूं खुछ समझ में नहीं आता क्या होगा अब आप भी बताईए जब वो चपड़ा सी आएगा तो उसके हाथ क्या भी जवाऊंगी और जब वो शाम को आकर पूछेंगे तो उनको क्या जवाब दूंगी मेरी तो जान निकली जा रही है मैं इसकूल चाहिए उससाप खावा लेने जहां वो देख खाना ले जाने के लिए प्यूना है अब वो बिचारी क्या करेगी या पता सुबह से देख रहे हूं उससे तो खाना बनाने की तैयारी की ही नहीं नमस्ते मिम साप नमस्ते बाबू बाबू रुखो अरे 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 यह कर रहे हैं अजिसा खाना है मालू मैं अस्ति चुप रहे हैं अरे यह तो खाली है त्यारे पती देव नाराज मत होना मगर सच यही है जो आप देख रहे हैं मुझे खाना बनाना नहीं आता आपकी नालायक पत्नी सरस्वती सरस्वती डालिंग कहा हो तुम जरब क्या बात तुम इती जैंवी क्यों वाय यह सो स्केट मारिये मुझे मेरे खाना पकाने के बारे में तो आप समझ ही गए होंगे सिर्फ मैं अकेला नहीं पुरा स्ताफ ही समझ गया वा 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 क्या बिर्यारी बिज़वाईती सब लोग अपनी उंग्लिया चाटे रह गए जी चानो तुम्हारे हाथ चुमडू यह देखो मैं तुमारे लिए क्या ला है यह गजरा यह साड़ी अच्छी लगी जी तो फिर चलें कहां बेडरूम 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 यह माल गड़ी तु थक्का लगा धक्का लगा रे थक्का लगा यह माल गड़ी तु थक्का लगा धक्का लगा रे थक्का लगा यह माल गड़ी तु थक्का लगा धक्का लगा धक्का लगा यह माल गड़ी ड्राइवर में तिरा थोड़ा रुक्जा थोड़ा रुक्जा चालू करूंगा इंजिनेस का तु डरती है क्या यह माल गड़ी यह माल गड़ी तु थक्का लगा धक्का लगा रे थक्का लगा बड़ी है कंग और लंबा सफर है तू रफ्तार बढ़ा दे मन्जिल पर हमें पहुचा दे कभी कभी हम तेज चलेंगे कभी कहीं दम लेंगे हैं हम दोनों जो चाहें करेंगे आखोन सिगनल हरा दीदिया अब तू सोचे क्या यह माल गड़ी यह माल गड़ी तु थक्का लगा धक्का लगा रे थक्का लगा घरम हो गया इंजिनीस का थक्का देता जाओ यह माल गड़ी यह माल गड़ी ड्राइवर में तेरा थोड़ा रुक जा थोड़ा रुक जा रुक जा एक दब्बे में बच्चे होंगे एक दब्बे में तुम हम यह प्यार अपना न होगा कम एक दब्बे में बच्चे होंगे एक दब्बे में तुम हम यह प्यार अपना न होगा कम तेरे चलाने से ही चलूंगी तूरों पे तुरुकूंगी तेरे ही संग हमेशा रभूंगी तोचा नीचा जीवन का रस्ता संभर संभर के चला यह माल गड़ी यह माल गड़ी ड्राइवर में तिरा थोड़ा रुक जा थोड़ा रुक जा चालू करूंगा इंजिनिस का तू तरची हट्या यह माल गड़ी यह माल गड़ी तू तसकलगा रे तसकलगा तरची हट्या जरब हो गड़ा इंजिनिस का तसका देता चा यह माल गड़ी ओय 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 यह माल गाली तु थच्कल दा, थच्कल गाली थच्कल दा हूँ, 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 हूँ सुनो, सुनो, रुको यह तुम रख लो यह किसलिये मेडम? आरे कल तुमने बहुत-बड़ा काम किया अगर होटल से खाना लेकर तुम सभाव को न खिलाते तो पतानी उनके कितनी डांट से नहीं पडती मुझे यह खाने के पैसे भी है और तुम्हारा यह नाम भी है मैंने कुछ लिए कैज है मैडम यह खाना जया नहीं दिया थ biggest किसने क्या नाम बता तुमने जया यह जया कौन है वो है कौन है यह जया वो जो आपके पडोस भी रहती पड़ो समय? क्यूरीились कौन है रे तुॉ स्वार्ख से उतरी हुई, अपसरा समझती आपने आपको, हां मेरे पती को खाना kui भिजवाया तुने, अरी तु रहा मेरे पती कॉन है मेरे पती को खाना भिजवाने वाली ?। वो मेरा पती है मैं उसे खाना भेजू ना भेजू मेरी मर्थी हमारे बीच में आने वाली तू कौन होती है मेरा पती तुझे बहुत अच्छा लगता है क्या अरे रहा नहीं जाता तो शादी क्यों नहीं कर लेती पर आये मर्दों पर नजरे क्यूं डालती फिरती है है तुम दोनों में सजया कौन है पूरी जैसमिस तूने मेरे पती को बिरियानी क्यों भीजवाई किससे पूछ कर भीजवाई बलती क्यों नहीं बॉल जी वो जैनी इसलिए ए चिपकली बीच में बोली ना तो दूंगी खीच कर यह जो दांप दिखाई देते ना सब बाहर आ जाएंगे चल चल यहां से चल अब बोल बहुत तरस आ गया था तुझे उन पर उन्हें भूका रहते देख नहीं सकती थी तू तूने क्या समझा था कि तू चुपचाब अपना खेल खेलती रहेगी और मुझे कुछ पता नहीं चलेगा ए इतनी ही आग लगी है तुझ में त हुँ और तू अपनी गिटर पिटर से मेरे पती को लुभा लेगी तो तू घला समझती है क्यूंकि दूसरी बातों में मैं तुझ से बहुत आगे हुँ सरस्वती कुछ से में इनसान अपनी काबू में नहीं रहता तुमने ये बात सावित कर दी अरे इतना लंबा चोड़ा भासन सुना दिया बैचारी को ये जानने की कोसिस भी नहीं की कि उसकी गलती क्या है अरे जानती भी हो कितना अच्छा दिल पाया है उसने हां हां आप तरफदारी करेंगी ही उसकी आखिर किरायदार है आपकी और मैं कौन हूँ एक पड़ोस वाली बस सरस्वती हद से अच्छा अब आपके बारे में मैं समझ चुकी उस दिन आपने मेरे गले में ये चेन इसलिए डाली थी न कि वक्त आने पर मुझे बुरा भला कह सके ये ल मगर आपके पती की तो उमर हो चुकी है इसलिए आपको तो कोई चिंता नहीं मगर मेरे पती तो अभी जवान है खूबसूरत है और उपर से बोले भी है उन्हें तो दुनिया की बुरी नजरों से बचाना पड़ेगा न मुझे सरस्वती तुम बिला सोचे समझे बहुत ज जले में डाली थी यह चेन हमने तुमहारे गले में डाली जरूर थी मकर यह हमारी नहीं है जय की है कि उस तन जब तुम व्याह के आई थी न तो सब तुम्हें अनात अनात कह रहे थी जैस यह देखा नहीं गया चांती हो क्या बोली भावी और बड़ी उमीदों के साथ अपने पती के घर आती है और पहले दिन उसके साथ को इस तरह का बरताव करे यह ठीक नहीं है इसका कोई हो गया हो गया हो गया सत्य अनास मुझसे आग लगे मेरी जबान को बिना सोचे समझे पता नहीं क्या क्या बोल गई इसलिए लोग कहते हैं भावी इंसान का पड़ा लिखा होना बहुत जरूरी होता है मैंने उस बीचारी का दिल उसका जो मुझे अपनी अपनी सगी बहन क तरह समझती है ओ जया जया मेरी बहन मुझे माफ कर देए मेरी मत मारी गई थी जो बिना सोचे समझे तुझे गलत समझ बैटी तुझे भी तो अपने मूँझे कुछ बोलना चाहिए धना मगर तु बोलती भी कैसे मैंने तुझे बोलने का मौका ही कहां दिया अब मैं समझ पती को खाना की भुजवाया था, ताकि तेरी तिरी बड़ी बहन को गालिया ना पड़े सुन, मेरे साथ बात नहीं करेगी, क्या नाराज है देख इधर तेरी दीदी तेरे सामने हाथ चोड़कर माफ ही माँगती है अपनी दीदी को माफ नहीं करेगी एक शर्ट पर, मुझे तेरी सारी शर्टे मंदूर हैं, तु बोल तो सही एक हफ़ते की अंदर-अंदर खाना बनाने के सारे तरीके तुम्हें सीखने पड़ेंगे एक हफ़ते की अंदर लेकिन मुझे सिखाएगा कौन, मैं तु? लेकिन क्या मैं सीख पाऊंगी? वो सब तो मुझे पर छोड़ दो, नहीं सीख सकोगी तो जीजा जी को खाना भिजवा भिजवा कर अपना बना लूँगी, मन्जूर? मन्जूर जया, तुमने जो-जो चीज बोली थी न, मैंने सब डाल दी सी अब अगर सबदी ठीक नहीं बनी, तो इसमें मेरी गलती नहीं, तुम्हारी गलती होगी आप फिकर मत कीजी दीदी, सबदी फर्स क्लास बनेगी, अच्छा जरा चक्के तो बता, आप खुदी चक लीजी न, तू चक न, ठीक है, करम है सुपाब ठंको ठंको नहीं दीदी, ठैंक यू, आरे वही तो बोल रही हूं न, ठैंक यू, पता है, मास्टर ची जब घर आएंगे, तो क्या कहेंगे कहेंगे कुछ नहीं दीदी, सीधा पैडरूम ले जाएंगे बेशराब माश, जया कि बच्ची बट्टो, मेरा भाई मेरा बी फिया तो ठीक तो है न अरे, मार डाला मेरे भाई हई क schle घर Państ आला अरे देख्या बच्ची तयक स्कैोल नकल रहा है अब बाबु साहब अब माफ कर दो भाई गाड़ी आप चला रहे लो इंट्री का बोर्ट नहीं दिखा दिया आपको गलती हो गई माफ कर दो अरे काई कि कोई माफिया भी नहीं चलेगी आपको पुली सेशन चलना पड़ेगा क्यों टिड़ा होता है छोटी सी बात है माफ कर आपके यह छोटी सी बात लगती है अरे बच्चे की जान जा सकती थी उसके टान तूट सकती है आपको छोटी सी बात लगती है चलिया नीचे उतरी है आरे नीचे उतरी है आप दीचे उतरी है अट अजय हो पाइफ अजय हो नजय कि अजय हो जय हो जाए तुम ठीक हो मैं ठीक हूं सर तुम चैय को समालो मैं आतर सर एक्सिलेंट के उपर से लाई जखने पर उतर आए ये देखिये ये ये क्या दादा किरी है तो इंट्री में कैसा है तो बोल दिया बाबू को गलती हो गई माफी मांग ली अब क्या अंदर क्या है ये अंदर क्या है आम है आम पारी है ये परतो प्क्याइ बापिए जल्दी से नाश्ता लाओ बहुत भूग लगी है ला रही हूं अरे ऐसा क्या बना रही हो जो इतनी देर कर रही हो आज बहुत कुछ बनाया है मैंने अलुके पराथे हल्वा पूरी प्छना अराम वाव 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 यह आपके लिए नहीं है सिर्फ आमलेट मेरे लिए बाकी तब तक मैं उसे खिला करा अधिया को अध्यक्रियों धीरे वो लड़की मेरी बीवी से अपनी दोस्ती बढ़ा रही है अब क्या करूं इस लड़की title समझ हम शुब नहीं आ कुछ आइडिया तो दादी मा कुछ आइडिया तो अरे इतना क्या सोच रही हो दादी मा सोचने सोचने में तो तुम्हारे पोते का बसा बसा घार उजण जाएगा आख शाएगे बाब लगारे ऐसी इसे लो किया है मेरे स्कूटर आपके साथ बैठाई कर आपके चली अची अब बन सकती कोई बात नहीं मैं लिफ्ट के लिए और भी बन सकता हूं तुम ठहरो मैं तुम्हारी वाबी की नाइलॉन की साड़ी पेंट कराएं आपकी चक्या कि नहीं क्या मतलब मतलब यह शर्मा जी कि मेरी पिछली सीट पर सिर्फ मेरी और बैठ सकती है only my wife आप बस में क्यों नी बैठ कर जाते हैं बस मैं बस में बैठ कर जाओ यह कर जाओ मुझे आपके कैलकुलेशन की ज़रूरत रही है मुझे भी पता है एक रुपे का टिकट खर्च करूंगा तो बस में आराम से दस औरतों के धक्के खाते हुए जाऊंगा अरे रुकिये तो जया को सास लेते जाए इसकी तबिया ठीक नहीं है अस्पताल छोड़ दीजेगा तरसथी मुझे तो वैसी देर हो रही है यह यह आटो पर बैटकर चली जाए आप में कमाल की बात करते हैं अस्पताल रास्ते में ही तो है छोड़ देंगे तो क्या फरक पड़ जाएगा अब यह कहां आटो ढूंडेगी चल बैट जाया लो अब इधर उधर क्या देख रहे है अब देर न कहते हैं जरा रुकिये अच्छे बाबू इस रोमांटिक पोज में कैन यू गिम्मी सम आइडिया यह कौन है बस बस सवाल का जवाब दीजी जवाब कौन है यह वह क्या हो गया आपको अब मुझे नहीं जानते हैं मैं तुमको जानता हूं जया पर तुम इनको नहीं जानत हो अभी इनों मुझे क्या कहा क्या कहाँ यही के स्कूर्टर की पिछली सीट पर यह सिर्फ अपनी नीं को पिढ़ाते हैं इसके आलावा यह किसी और को नहीं बिठाते ये इनका असूल है जय बाबू अब आपका असूल क्या कहता है जया आपकी पतनि है या इसकी शकल दे कीजिए मुझे अपने सवाल का जवाब मिल गया है वैसे हमारा केलकुलेशन भी यही कहता है चाया मंगल सुत्र मुबारक हो all the best thank you sir bye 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 श्यूके वाल। बडतने से सरह的 वाइ यही कहता है चॉटεν पोला निकल हराम स्जादे मैं तुझे तेरे मकसद में काम्याब नहीं होने दूगा तुझ जैसे देश दिरोई के हाथ हो अपने देश को बर्बाद नहीं होने दूगा लाम संदादे तुझे में टुझे तूगा नहीं हो अजाँ प्रव्श दूगार चाने देशे तुझे याज़ला नहीं हो अजादे दिरोफार आीजिए दढ़ेकटवा नहीं हो इंगा फिरोवर्वर्वर्वर्श थिर्विए भंपट तूट उडिशीज़ ऱ। रंसले जाद येस सर गेट वाले को रिलीव करो ओक्या सर पता नहीं सर क्या मनहुज जमाना आ गया है सर कोई सोच सकता था हमारे देश में ऐसे भी दिनाएंगे क्या बात है सर ये टेलेग्राम ये टेलेग्राम किसका है अपनी जयाक है उसके पिता मिलीटरी में थे टेर्रिस को रोकते रोकते शहीद हो गए अपनी अपनी निगाया कि जब तक ये मामला ठंडरी हो जाता तब तक जया कोई ही रखा जाया वहां न भेजाए सर वह वापिस जाएगी भी कहा उसका इस दुनिया में उसकी पिता के लाव और कोई था भी नहीं अरे शगुन अरे मेरे बच्चे अरे मेरे लाव हम जरा गल्दी में हैं पान किसी और से मंगवा लो अरे पान नहीं चाहिए हम तो तुम से यह पूछ रहे थे कि हमारे इलाके में कोई अनाथा शर्म है क्या आपको अनाथा शर्म की जरूत काय को पड़ गई घर चोड़कर वहां काय जा रहे हो मुझे अपने लिए नहीं चाहिए जया के लिए चाहिए बेचारी अनाथ हो गई है जब उसका बाप जितना था तो रेगुलर्ली किराया आता रहता था लेकिन जब से उसकी छुट्टी हुई है मेरे किराई की भी छुट्टी हो गई है इसलिए हमारा कैलकुलेशन कहता है कि बेचारी को अनाथ आश्रम में भरती करा दें दूसरे अनाथों की कंपनी में कुछ रहेगी तुमारा कैलकुलेशन क्या कहता है कि हम तुमको जितना कमीना समझते थे तुम उसे दूई कदम आगे हो चुत प्राइए और हाथ है और हम तुमको लेके जाएंगा रात आश्रम जबरदस्ती कुट्टे की तरह पीटते हुए तुम्हारी जान पेचान भी है बोलोग ज्यादा क्याल रगी हो उसका कैसे इंसान है आप आपके सीने में दिल है या नहीं एक ऐसी लड़की जो बचपन से आज तक रानियों की तरह रही है अचानक पिता के मरने के बाद अनाथ हो गई अनाथ आश्रम में रहने की बात कर रही है और आपके कानों में जूं तक नहीं रहेंग रही सरस्वती ज्ञा तो कुवारी लड़की उपर से जवान भी हमारे गर में कैसे रह सकती हो जिदी मैं नहीं चाहती कि मेरे वज़े से आप लोगों को कोई तकलीफ हो सुना तुमने अरे उसे भी हमारे गर में रहना पसंद नहीं है उसको मनाना मेरा काम है पहले आप बताईए आपको तो कोई इतराज नहीं है इतराज हो भी तो मैं क्या कर सकता हूं वोग सारी वजय बताने पड़ेंगी मेरी तरफ से वह खुशी से रह सकती मुझे क्या थैंक यू देखा जया तुम्हारे जीजा जी ने क्या कहा जाना अंदर इस तरह फैंकने से यह चलने लग जाएगा उल्ट और खराब हो जाएगा अरे मेरी किसमत लिए किस्मत है अगर मैं गाना गाऊंगी तो वह गाना नहीं होगा क्या तो सब लोग मुझे गाने के लिए कहते थे अरे इतनी बड़ी बात तुम सुवागरात के दिनी बता देती तो तुम्हारा कुछ जाता आपने पूछा है नहीं मैं कैसे बताती वह करेक्ट अब जो मुझे पता चल ग दिस एक अच्छा सा गाना सुनाओ सुनाओ हां कि अच्छा कि क्या हुआ कि और अधाक कुल आ को कोई बाद क्लत के यह बादद सो है मैं नहीं चाहती आपकी सिवाए मेरा गाना को यह और सने हां यह थी झीत है तुरासा बंड कर करके आता हूं या चलो अब सुना नहीं मुझे शर्म आती है अब किसे शर्म आ रही है आप से अरे दूसरी बातों में तो शर्म नहीं आती गाना गाना में शर्म आओगी चलो गाओ नहीं आप मेरी शकल देखिंगे तो मुझे गाना नहीं गया जाएगा अब उस तरह मुझे के बैठिये ना तो फिर तुम्हें मैं गाते में देखूंगा कैसे अहां गाना देखा थोड़ी जाता है गाना तु सुना जाता है मुड़ी है ना अच्छा बाबा ये लो भगवान भगवान ए दुनिया के रखवाले सुन दर्द बरे मेरे ना ले सुन दर्द बरे मेरे नाले भगवान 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 के लिए सोजाओ सरस्वती मुझसे तुम्हारे ये दर्द बरे नाले सुने नहीं जाते सोजाओ जया जब मैं आना था अश्रम में गाना गा कर सुनाती थी न तो लोग मेरी कितनी तारीफ करते थे मगर कल रात मेरा गाना सुनते ही वो सो गय हो सकता उन्हीं बहुत नीन आ रही हो नहीं जया आज सुबा भी ठीक से बात नहीं कि उनने मुझसे मैं तुझे गाना गा कर सु ए दुनिया के रखवाले सुन दर्द भरे मिरे नाले भगवान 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 यह ए देदी आपका गलां बहुत अच्छा है लेकन आपका गाना बहुत ही बगवास hen कोई बात नहीं जिस तरह मैंने आपको खाना बनाना जिरे था ने उसी तरह एक हवसे में आपको गाना गाना भी सिखा दूगी तरशी में जो K चुक्यों हो गई गावना लिलो लिलो मेरा इंतहाँ दिदू दिदू मैं तुम पर जाँ प्यार की जोडी से बाढ़ के जखेंगे जाओगे अब तुम कहाँ लिलो लिलो मेरा इंतहाँ दिदू दिदू मैं तुम पर जाँ प्यार की जोडी से बाढ़ के जखेंगे जाओगे अब तुम कहाँ लिलो लिलो मेरा इंतहाँ दिदू दिदू मैं तुम पर जाँ तूने आपाथ मेरा तंगन पंगन लगने लगा तूने आपाथ मेरा तंगन पंगन लगने लगा ओ तेरी पायल जनकी तो आंगन आंगन लगने लगा कोई शिकायत तुझे कुन होगी पूरे कर दूंगी सब अर्मा ले लो ले लो मेरा इंतहा दे दू दे दू मैं तुम पर जाओ ओ प्यार की डोरी से बांध के रखेंगे जाओगे अब तुम का हाओ ले लो ले लो मेरा इंतहा दे दू दे दू मैं तुम पर जाओ जब मैं देखूं तुझ को सनम मिट जाता है हर कोई गम जब मैं देखूं तुझ को सनम मिट जाता है हर कोई गम ओ चल बन के सिंते रहो सीने से तुम लिप्ते रहो तेरे सिवा है क्या दुनिया में तु मिली तो मिले दो जहा ले लो ले लो मेरा इंतहा दे दू दे दू मैं तुम पर जाओ पर प्यार की जोडी से माध की रखेंगे जाओगी अब तुम कहा ले लो ले लो मेरा इंतहा दी तू दी तू में तुम पर जाओ ओ प्यार की दोरी से पांध के रखेंगे जाओगे अब तुम कहा ले लो ले लो मेरा इंतहा दे दू दे दू में तुम पर जाओ जैया जैया लुका मैं हस्बेंड इन बाथरूम बनी केम वी आर पुजा आई गुएंग फ्लावर चुनिंग और कमिंग ओके? ओके अरे सरस्वथी कहा हो तुम जरा बाथरूम में आना फुला पीट पर साबू लगाना मेरा पीट पर हाथ नहीं पहुंच रहा अरे सरस्वथी कहा हो आओना अरे सरस्वथी आ गई तुम अरे खड़ी क्यों आओना लगाओना साबून अरे ये क्या करी हो तुम ये तुम कपड़े दोने का साबून है पीट छी लोगी क्या अरे ये लो ये लगाओ अरे का हाथ लगते ही जैसे बदन में बिजली सी दोड़ गई हो अरे सरस्वथी पहली रात को मैं थोड़ी चलबाजी कर गया था ना अगले इत्वार को छुट्टी है ना तुम है किससे पूछ कर तुम मेरे भातुर में गुसाई है और तुवारी हिम्मत कैसे होई कि तुम मेरे पीट पर साबन मलो यह पसीना क्यों छूट रहा है पसीना नहीं पानी छूट रहा मेरा नहा कर आ रहा हूं न हमार पढ़ाए सुरू चलो आज मैं तुम्हें आपजिट सिखाऊंगा यह हैं देगा नाइट थाट वाइट एसंट गाल घ्र्क अगली पिछ ली अ कि पेटल आट रख्रव्फेडशी चली इसलेग़ स 이유 सचार किसले बना है जूते कहने के लिए आंक किसले बनी है मारने के लिए मूऔ किसलिव बना ए हराम का माल माल चबाने के लिए लिए उंगली किसलिव बनी है उंगली इन सब के सम्झा ना ही बताए सकत अब तोहार लेशन खातम अब हमार प्रेंप का लेशन वाज सुरू हो आउ, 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 आउ तरस्वती, मास्टर जी आगें तरस्वती, मैं आगया हूँ डालिंग तरस्वती, शौरण यह क्या, आज इतनी जल्दी वापस आ गया वाइफी, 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 वाइफी यह कह जरा, और यह जले भी क्या हुआ, 16, 17, 18, 19 को बीटे वे तो एक हफता हो गया अब क्या प्राब्लम है? आज मैंने मंगलबार का बरत रखा है न, इसलिए तो फिर कल क्या था? देवी मा का बरत था और पर्टो? संतोशी मा का बरत था मेरा अरे, हाफते में कुल साथ दिन होते हैं और तुम उन में सत्रा लोगों के वरत रसकती हो चल दी, ट्यूशिन निप्टा कर कितनी उमीद लेकर आया था कि तुम और तुमने सारी उमीदे पर पानी भेर दिया कितने नाराज क्यों होते हो मैं कोई भागी थोड़ी जा रही हूं कल दे आना कल मेरा कोई व्रत भी नहीं है अरे, कल की नहीं मैं आज की बात कर रहा हूं आज की बात कर रहा हूं क्या करूँ इंचलेबी और गजरे का लो फेक दो इने चूले में कच्रे और चलेबी को चूले में क्यों फेकते हैं मुझे दे दो ना मैंने कोई व्रत प्रत नहीं रखा है 眼के को तर्सवती नहीं दाषा पानी लाना सर्स्वती सुर्णाइबि दो व्रत बैक। आयव वह ओ आयव आयव अरह वदी द का ओंजी की दवा लाना Hum ये को ऑप चाप चाप अरह मँद्ही दॉप कुछ नहीं मैं जूट बोल रहा था अरे सुनो सच बाती है सरस्वती कि मुझे आके ले में नीन नहीं आती सरस्वती मुझे बहुत डर लग रहा है सरस्वती मैंने कहा ना आज नहीं कि अ खळा है खळा है खळा है खळा है खड़ा है दर पे तेरे आशिक खड़ा है खड़ा है खड़ा है दर पे तेरे आशिक खड़ा है खोल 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 दर्वाजा खोल बोल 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 प्यार के दो बोल खोल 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 दर्वाजा खोल बोल बोल प्यार के दो बोल खड़ा है, खड़ा है, खड़ा है, दर पे तेरे आशिक खड़ा है तेरे माठे पे लाल लाल टी का, दिल गाने को दिल करता है तेरे माठे पे लाल लाल टी का, दिल गाने को दिल करता है तेरी सागर से गहरी आँखे, धूब जाने को दिल करता है चारे दिवाने, जारे जा जूटे, तारी फोसे क्यों तु लूटे जानो मैं जानो मैं जानो, जानो तु छलिया पड़ा है खड़ा है, खड़ा है, धर पे तेरे आशिक खड़ा है कोल, खोल, खोल, दर्वाजा कोल, बोल, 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 प्यार के दो बोल खड़ा है, खड़ा है, धर पे तेरे आशिक खड़ा है बंद खिड़की है, बंद दर्वाजा, तुझ बिना मैं खोलूंगी घड़ी घड़ी क्यों तू सताए, तुझ से न मैं बोलूंगी कर दे उजाले, खुंगट क्यों डाले, हम तेरे चाहने वाले होजा तू होजा मेरी होजा, हाँ बंद ये जिद पे अड़ा है चाचा सूजा तू सूजा तू सूजा, क्यों मेरे दर पे खड़ा है खड़ा है, खड़ा है, खड़ा है, दर पे तेरे आशिक खड़ा है खोल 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 दर्वाजा खोल अरे बोल बोल प्यार के दो बोल खड़ा है खड़ा है खड़ा है दर पे तेरे आशिक खड़ा है जया मैं तुम्हें अखेले में मिलना चाहता हूँ कल स्कूल के कमपाउन के बाहर ठीक तीन बजे हलो कैप्टिन मैं भूला बोला हां भूला कहो चोटे की हलत बहुत खराब है उसे यहां से निकालना बहुत ही मुश्किल है लेकिन दो बातों का मुझे पता चला है पहली तुम्हारा भाई आज यहां स्कूल रूपनगर के टीचर अजे सक्सेना की वज़े से गिरफतार और दूसरी बात उसने वो न्यूक्लियर बॉम कहा क्या ख़बर लगी न्यूक्लियर बॉम हलो हलो ज़रा सोचो जैया सोचो अगर उसे तुम्हारे बारे में पता चलेगा कि तो कितना दुख पहुंचेगा उसे जैया अगर सरस्वती के लिए तुम्हारे दिल में थोड़ा सा भी प्यार और मेरे लिए ज़्ए विज़़त हो तो मैं हाथ हाँ, ये बात सच है कि मैं कभी आपसे शादी करना चाहती थी, मगर ये भी बिल्कुल सच है कि जिस दिन आप दीदी को दूलहन बनाकर अपने घर लाए थे, उसी दिन मैंने आपकी जिन्दगी से निकल जाने का फैसला कर लिया था, और अगर दीदी से न मिलती, तो शायद अब तक चली भी गई होती, बगर उनसे मिलने के बाद ही मुझे पता चला, कि अब मेरे कारण जर्दी में एक ऐसी औरत से शादी कराए है, जो पूरी तरह आपके लाइक नहीं है, आपकी पत्वी को खाना बनाने नहीं आता, दाना गाने नहीं आता, पढ़ना लिखना नहीं आता, ये सब जानकर मुझे बहुत दुख हुआ, दिल की किसी कोने में आपने आपको गुनेगार समझने लगी, और उसी दिन मैंने फैसला कर लिया, कि मैं आपकी पत्मी को सब कुछ सिखाकर आपके लाइक एक काबल पत्मी बनाकर आप लोगों की जिस्दिगी से बहुत दूर चरी जाओंगी जया यह तुम यह तुम क्या कह रही हो सर, हमेशे आपके साथ मजाग करती हूँ ना शायद इसलिए आज आप मेरे सच को मजाग समझ रहे हैं बगर यह सच है, बिल्कुछ सच है मैं अपना काम पूरा कर चुकी हूँ और आज, आज आपसे भी दूर जा रही हूँ कि दुदे क्या हो राई यह हमारा केलकुलेशिन कहता है पबला बहुत गरबड़ है तु अजैस सक्सेना है यहां मिलना तो तुझसे ही था याद तो होगा थोड़े वक्त पहले तुने एक बहुत बहादुर बागी को ग्रिफतार करवाया था मैं उसका बड़ा भाई हूँ मेरी मुलाकात पहले भी हो चुकी है तुनसे सब सीमन नीमी मेरी गाड़ी के नीचे एक बच्चा आ गया है याद आया तु वह पहला आदमी जिसने मेरे ग्रेवान पर हाथ डाला तु वह पहला आदमी जिसकी वजह से हमारी बरसों की तपस्या पर पानी फिर गया है तु वह पहला आदमी जिसकी वजह से मारे मकसद में रुकावट आई है तु यह वह आदमी है जिसकी वजह से मेरा भाई हमारे दुश्मनों के अड़े में कहें थे तु ने बहुत नुक्सान पहुचा है हमें है अजए सिक्षिया शर्ड़ मेरे तया है वह पासर ट्र चरणला है अजए उणा वासर है वह ए Чॉर्ण मेरे बनी लदम एस्वड़े गल्पनी कान 11、व्रो धर्ण। चसलियोस्ट पावागे दिंद आहए यहाएा ध одने नहाई आगले त molar कि उसταν ब्खखाए और लिए तामोस सियोस आहाएे ए Рॉ अचार एकुcl panels ऐैं faj क्थह कि अचार एक हम और के बीड़ दो, हम पभर टृ म हैं mayoría में हो לי दे पिले दा छो पिले खिले आर को रुभ हγά कि अज़िपल के बच्चे जा जा कि अपने मंत्री को बोल दे कल बारह बजे तक अगर मेरे भाई को सलामती से या नहीं पहुंचाया जा तो उसके बाद हर एक घंटे में एक बच्चे की लाश तोफे में भेजूँगा ऐसे ये बताने के जरूरत नहीं है कि हम जंगी बागियों के लिए जंदगी कोई माइने नहीं रखते हैं चाहो तो फौच भेजकर हम पर हमला करवादें मरते वक्त भी अगर ये बटन दबा दिया तो इस खुबसूरत इमारत के नीचे तमाम बच्चे दफल हो जाएंगी सम मजगाना प्रिंसिपल के बच्चे को ही तुम शायद जब स्कूल में थे तो तुम्हारे प्रिंस्पन ने तुमको सिखाया नहीं था कि क्या रोगने वाला सुरज एक दिन डूप जाया करता है हर पैदाहने वाली जिंदगी एक दिन मर जाया करती है हां कुछ मासूमों को अगर जालिमों को मौत आती है बहुत भैंद कर मौत आती है जैसे तुम तुमें एक दिन मौत आईगी ऐसी मौत आईगी कि तुम्हें अपनी मौत से नफरत हो जाएगी बहुत जल्दी मौत आईगी तुमको टूमारी तलाश में निकल पड़ी है नहीं मेरे पती को कुछ नहीं हो सकता मेरे अजय की जान खत्रे में नहीं हो सकती अगर मेरे पती को कुछ हो गया ना तो मैं यहीं तुम्हारी देलीज पर सर पटक पटक कर जान दे दूंगी बेटी सरकार पूरी कोशिश कर रही है करीब जनता आपको माई बाप समझती है ऐसे होते हैं माबाब दूसरों के बच्चे मौस के मुह में फसे हैं और आप यहां आकर हात पर हात धरे बैटे हैं बेटी मेरा तो विद्यारती भी है मेरा बेटा भी है मेरे टो डबल लोग साने बीटी यह मत रख यह जब आपके साथ हो रहा था यह आने वाले तूफान की एक अलामत है अब यह एक लड़की ने आपके दामन को जंजड़ा भी थोड़ी दिरे में तमाम बच्चों की माबाप आएंगे और आपसे सवाल करकर क्या आपके दामन क कुछ कीजे लेकिन मेरी समझ भी नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ उन कुछ बच्चों की रिहाई के बदले अपने भाई की रिहाई मांगते हैं वो हमसे तो कीजिए ना इससे पहले आपने मजबूर शेरियों की जहान बचाने के लिए कितनी बार आतकबादियों की फरमा यह के लिए बम कहा रखा है मैं तहां चुपा रखा रखा है वां कि तो क्या तेरा बाप ही बताएगा दलो शालेक अंदर कॉल ऐ बोलेगा प्雷... मैं वालिगओ लॉऑला उर्णाओंग! प्रिnd पुर्णाओंग! वुक पुझढ़ढ़ढ़ descend झाल झाल ऊत्ग सिर चाल एक नहीं अजय मैं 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 बोला हूं सर क्या फैसला किया आप लोग उने क्या सोचा बच्चों के बारे में इस पागल के भाई को रहा कर रहे की नहीं अजय पहली मेरी बात सुनो तो इस पागल का भाई मर चुका है सर इसके बारे में अगर कप्तान को पता चलेगा तो क्या होगा इन बच्चों का कौन बचाएगा इन बच्चों का गुरू देवम माता पिता इस संसार में गुरू का नाम भगवान और माता पिता से पहले लिया जाता है इस संसार में गुरू करो दुबा, भगवान और माता-पिता से भी उचा है और आज तुम को वही साबित करना है, कि तुम इन बच्चों की माता-पिता भी हो, तुम इन बच्चों की गुरू भी हो, मैसन, all the best, all the best, मैसन, all the best. क्या हुआ सर, क्या कहा प्रिंसिपल साब ने? शरार्ते करने के लिए, शरार्ते? पहां जहे, लेकिन मेरे अंधास में, क्योँ ठीध अजय ए शाल! जाल, जाल, पपपपपं पालने करो इसके लिए! कैप्टन एक लड़की की तवर तचाना खराब हो गई है सारे बच्चियों से घेर के खड़े हैं चल्दी चलियों कि अच्छा कि अच्छा कि इसे सीवियर अस्तमा का अटैक हुआ अटैक है इसे अस्तमा की मरेज आप स्कूल के रेकर्द देख शीशी है अई ता शीरे अटैना लगा है ना अटैना अटैना हाँ हाँ उधे साप्वोगर का वो बॉक्स कोल गारू क्या करो अरे भूख समल के खोला आगे से खोला अब क्या करो अब क्या करो अब हाँ से रेडियो लाग अभी अब पर रेडियो में सब ब्लूचिप निकाल रेडियो में डालर हुरु जूज हुरु निकाली अब अब में, अब में काफी ठीक हूँ भगवान का शुकर है उटो जा, उटो неп!.. स Bonजफ, कावले में, कावले! झालोगे आप ठीके जाले, जालोगे जालोगे unnatural attorney हमारा कैलकुलेशन कहता है बच्चों का बनाना भारी हो चुका है लख कर लारी हो भारी हो अुझा कर लारी हो है भार्क रहुट है लग्चों का लारी लग्चों कर दो भारी है ठाँ प्रवार थाल लुजचे लुछ घाओ गुछाओ टीाओ़ ग्सटार एंडने तर वारत लुछाजर गारत इंडने कहीं, कि अवारत वारत वी टी असे टी बढ़ हीं, रिभले बढ़े लुछारत लुछाओर, प्लेग टी दो अवारत लुछाँें। खुपक। खा सुसरा काखा के हराम का बहुत मोटा हो गया चल वीतर को संडास में जल झाल झाल सर्ष जो अ मुझ जो कर दो साइबि झाल साइब झाल साइब झाल साइब झाल खाओफ। थख़िया! नजँ जिवी वे फिरे स्तेता प्रॉ मुष्या प्रप्राफ दिवीạnh उन कोुछ प्रेंग! लिए ĭ्र वी Yak cerwide लाँ थाँ थाँ लुँ झाहा sagt भुँ « लुँ किस्ट किताす और उुके जुँ तकर निरी दुके एक्ट decides भुए लुए! लुए खिड़ाक! हम वतन के नोजवा है हम से जो टक राएगा वो हमारी दोकरों से खाक में मिल जाएगा कर भास करो टेरें लग कर आएगाशन के पास करो preserve क्गरों फ्ञéklish ú **** क्ख़र मास भास कर भाक मिल जाएगर थैना क्भ़ है आएगर हो ठिस तक membाद से लुट्स कि भास खाक मिल जाएगर neverman तो हमेज़ा भास को भास जया तुम खीको न जया मैं ठीक हूँ आजे आप ठीक तो है आप ठीक तो है आप ठीक हूँ भग्मान का लाख लाख शुकर है आप ठीक तो है ना हाँ जया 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 तुमने मुझसे जूट बोला कि तुम ठीक हो तुम्हें कुछ नहीं हुआ हाँ सर मुझे कुछ नहीं हुआ मैं अपसे दूर थोड़ी जा रही हूँ मैं हमेशा आपके साथ रहूंगी क्योंकि दीदी जब खाना पकाएगी तो इसके सुआद में मैं मौझूद रहूंगी जया दीदी जब काना काएगी उसके सुरों के संग मेरे सुर भी मिलकर गुन गुनाएंगे दीदी जब भी कुछ लिखेगी न उसकी अक्षरों में मैं दिखाई दूगी तो जया जया मेरी बेहन सुनिए जया को यह मंगल सुत्र पहना दीजिए यह क्या समझते हैं मुझे कुछ नहीं मालूम जिस दिन इसके बिस्तर की सफाई करते वक्त मुझे इसका यह मंगल सुत्र मिला उस दिन मुझे सब कुछ पता चल गया अगर आज आपने इसकी इच्छा पूरे नहीं की तो इसकी आत्मा को शात्ती नहीं मिलेगी पहना देजिए नहीं दीदी इंसान मरता है मगर उसकी आत्मा नहीं मरती और उस आत्मा में इतनी शक्ती होती है कि वो दुबारा अपने मन चाहे गर्प में जरम ले सकती है मैं बहुँच जल्दापी के घर जरम लूगी सर दीदी की कोक से जरम लेकर हुखी औरी जल्क ठत lesser हुखी सर हुखी सर था अपने मैं जर में जल्दाभ झाज णत्यर जरम से जल्दावी जल्दाब झाज ऑंक मैं जर्ख पुच़ी जरम पु़पी पल्समा किक देए ₮got Od bonus